Legal and social awareness में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं Karim Ahmad Siddiqui Advocate. दोस्तों, अभी तीन मई को इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा anticipatory bail के संबंध में एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट पारित किया गया है। बहुत से लोग तो यह कह रहे हैं कि क्या इलाहाबाद हाईकोर्ट का यह जजमेंट जो anticipatory bail पर दिया गया है, क्या सुप्रीम कोर्ट ने जो anticipatory bail के संबंध में प्रिंसिपल let down किए थे, क्या उन प्रिंसिपल के अगेंस्ट है? साथियों, आज के इस वीडियो में इसी के संबंध बातचीत करने जा रहा हूं। Anticipatory bail क्या होती है, इस संबंध में मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने anticipatory bail, interim bail और रेगुलर बेल, इन तीनों बेल के बारे में डिटेल में बताया था। इस वीडियो के आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो अभी तीन मई को anticipatory bail पर जो जजमेंट दिया है उसी के संबंध में बातचीत करने जा रहा हूं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप एडवोकेट है, प्रैक्टिस कर रहे हैं तो भी ये जानकारी आपको जाननी चाहिए, और अगर आपका कोर्ट कचहरी में किसी तरह का केस चल रहा है तो भी ये इंफॉर्मेशन आपके बहुत काम आने वाली है। तो साथियों, देखते हैं कि संपूर्ण जानकारी क्या है। साथियों, सबसे पहले यह देखते हैं कि anticipatory bail के संबंध में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट द्वारा क्या कहा गया है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट द्वारा Prem Shankar Prasad versus state of Bihar, Lavesh Kumar versus N C T Delhi. N C T Delhi वाला केस दो हज़ार बारह का था और प्रेम शंकर प्रसाद वाला केस दो हज़ार इक्कीस का है। दोनों केसेस की डिटेल आपकी स्क्रीन पर है। इन दोनों केसेस में आरोपी के खिलाफ कुर्की की कार्रवाई जारी की जा चुकी थी। बयासी की कार्रवाई और एक में तो तिरासी की भी कार्रवाई हो गई थी। बयासी सीआरपीसी के अंतर्गत नोटिस जारी किया जाता है कुर्की का और तिरासी में संपत्ति की कुर्की कर ली जाती है, अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी। तो ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया कि ऐसा आरोपी जिसके खिलाफ बयासी की कार्रवाई जारी की जा चुकी है या तिरासी की कार्रवाई हो चुकी है, उसकी प्रॉपर्टी अटैच की जा चुकी है, ऐसे अभियुक्त को anticipatory bail पर छूटने का सवाल ही नहीं उठता, कोई अधिकार नहीं है, और anticipatory bail की एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी थी। यह मामला जो इलाहाबाद हाईकोर्ट जाता है यह भी कुछ इसी तरीके का था। सबसे पहले इस केस के फैक्ट पर एक नजर डाल लेते हैं, इसके बाद देखते हैं कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने क्या कहा। दोस्तों, फोर नाइंटी एट ए और तीन सौ चार बी का केस था। एक महिला की डेथ होने के बाद शादी के दो तीन साल के अंदर ससुराल पक्ष की ओर से फोर नाइंटी एट ए और तीन सौ चार बी डाउरी डेथ का केस रजिस्टर्ड करा दिया गया था। डाउरी डेथ की एफ I R जैसे रजिस्टर्ड होती है, इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है कि ससुराल पक्ष के लोग anticipatory bail के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंच जाते हैं।
और इलाहाबाद हाईकोर्ट में anticipatory bail दाखिल करते हुए यह कहा जाता है कि इस मामले में किसी भी तरीके की डाउरी की बात नहीं है, यह डाउरी लॉ का पूरी तरीके से मिसयूज है। इस मामले में जब यह सवाल आता है कि इसमें तो बयासी की कार्रवाई जारी की जा चुकी है अभियुक्तों के खिलाफ, और सरकारी वकील की तरफ से कहा जाता है कि चूंकि अभियुक्तों के खिलाफ बयासी की कार्रवाई जारी की जा चुकी है, लिहाजा इनको छूटने का अधिकार anticipatory bail पर है ही नहीं। एक केस के बारे में बात की जाती है अभियुक्तों के वकील के द्वारा, उसकी बेल एप्लीकेशन नंबर वगैरह आपकी स्क्रीन पर है, उसमें यह हवाला दिया गया था कि anticipatory bail दाखिल हो गई, anticipatory bail दाखिल होने के बाद फिर बयासी की कार्रवाई की गई और उस केस का हवाला देते हुए anticipatory bail की मांग की जाती है। दूसरी तरफ जब सरकारी वकील साहब के द्वारा बहस की बात आती है और प्रोसिक्यूशन के द्वारा, तो मैंने अभी जो दो केस बताए सुप्रीम कोर्ट के, इन्हीं दोनों केसों को का हवाला देते हुए यह कहा जाता है कि यह मामला बिल्कुल अलग है, इसमें तो बयासी की कार्रवाई पहले से ही जारी है अभियुक्तों के खिलाफ, लिहाजा anticipatory bail पर छूटने का अधिकार नहीं है। अब आप ये समझ लीजिए, ये बिल्कुल सेटल्ड प्रिंसिपल है कि अगर कोई भगोड़ा आरोपी है, वो भागा हुआ है, छुप रहा है, अदालत में हाजिर नहीं हो रहा, उसके खिलाफ कुर्की की नोटिस, कुर्की की कार्रवाई की जा चुकी है, तो उस व्यक्ति को anticipatory bail दाखिल करने का अधिकार नहीं था। इस केस में भी आरोपियों के खिलाफ बयासी की कार्रवाई की जा चुकी थी। लेकिन साथियों, इस मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के जो दोनों केसेस में प्रिंसिपल let down किए गए थे, उनका बिल्कुल डिफरेंट इंटरप्रिटेशन किया जाता है। और इंटरप्रिटेशन करते हुए यह कहा जाता है कि कोई व्यक्ति जिसके खिलाफ बयासी तिरासी की कार्रवाई की जा चुकी है, वह बिल्कुल भगोड़ा हो चुका है, भगोड़ा घोषित किया जा चुका है, वह अलग बात है। प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर पी ओ डिक्लेयर किया जा चुका है, वह एक अलग बात है। और कोई व्यक्ति जो अपने आप को गिरफ्तारी से बचने के लिए इधर उधर छुपा रहा है, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर नहीं किया गया, वह अलग बात है। लिहाजा इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा यह पाया जाता है कि भले ही आरोपी व्यक्ति के खिलाफ बयासी की कार्रवाई शुरू की जा चुकी हो, तब भी उस पर उसको anticipatory bail पर छोड़ा जा सकता है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा कहा जाता है कि ना तो चार सौ अड़तीस सीआरपीसी में और ना ही बयासी सीआरपीसी में यह कहा गया है कि अगर बयासी के तहत कार्रवाई शुरू की जा चुकी है तो anticipatory bail नहीं दाखिल की जा सकती। दोनों प्रोविजन में ऐसी बात नहीं कही गई।
और यह कहते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट यह पाता है कि इस मामले में anticipatory bail पर छूटने का आरोपियों का अधिकार है और कुछ शर्तों को लगाते हुए anticipatory bail पर छोड़े जाने का आदेश पारित कर दिया जाता है। तो साथियों, अभी तक जो प्रिंसिपल let down थे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि अगर आरोपी व्यक्तियों के खिलाफ बयासी की कार्रवाई की जा चुकी है या तिरासी की कार्रवाई की जा चुकी है, कुर्की का नोटिस या अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी, तो उस आरोपी व्यक्ति को anticipatory bail पर छूटने का अधिकार नहीं था। लेकिन इलाहाबाद हाईकोर्ट के इस जजमेंट से अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ बयासी की कार्रवाई भी जारी की जा चुकी है बट वह प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर ना किया गया हो, तब भी उस व्यक्ति को anticipatory bail पर छूटने का पूरा अधिकार होगा। साथियों, यह थी एक महत्वपूर्ण कानूनी जानकारी anticipatory bail के ऊपर। ये जानकारी कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और मेरे द्वारा जानकारी जो दी जाती है अगर आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करते रहा करें। और अगर आप चैनल में नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा के ऑल पे सेट कर दें, जिससे कि फ्यूचर में जो वीडियो अपलोड होते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और जानकारी अच्छी लगती हो तो और भी लोगों को शेयर करते रहा करें। साथियों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की विभिन्न तरीके की जानकारियों के लिए देखते रहें legal and social awareness.